Hi guys and welcome back to my vlog. तो आज इस वाले व्लॉग में हम बताने वाले हैं कि गाड़ी में क्या क्या ऐसे features आते हैं जो सिक्योरिटी के लिए होते हैं। और अब आज के ज़माने में भाई कोई फैमिली भी चलती है, ट्रैवल करती है गाड़ी से, और जो भी है मतलब चाहे सिंगल आदमी भी ट्रैवल करे, कोई भी एक इंसान भी ट्रैवल करे, तो सिक्योरिटी तो बहुत ज़्यादा मैटर करती है। और और कंपटीशन आजकल मार्केट में इतना बढ़ गया है कि अब कंपनी देने लग गई हैं सिक्योरिटी features. लेकिन हम बात करेंगे कि अपनी जो ecosport है और हमारा जो top model है, इसमें क्या क्या ऐसे सिक्योरिटी features आते हैं जो हमें हेल्प करते हैं और build quality क्या है इसकी, उसके बारे में बात करते हैं। तो अब जब गाड़ी कंसिडर करते हैं तो सबसे पहले सिक्योरिटी फीचर या फिर build quality की बात होती है बाहर से। तो अब हम ecosport की बात करें तो build quality जैसा कि आपको पता है काफ़ी ठीक है ecosport की, लेकिन सबसे पहले बात करते हैं बोनेट। ये दिख रहा होगा आपको, इसे दिखाता हूँ। इसका जो वेट है ना, अगर तो काफ़ी हैवी है ये बोनेट। अगर आप इसे ना पकड़ के <laughs> एक्सरसाइज कर लो ना तो आपका जिम हो जाएगा। काफ़ी हैवी है ये, और कार्स के कंपैरिजन में काफ़ी हैवी इसका जो है हुड है। और दूसरी बात करते हैं, अब ये तो हो गई बोनेट हैवी है या बॉडी कितनी स्ट्रांग है। अब दूसरी एक चीज़ ये भी है, ये ए पिलर होता है ना इसका गाड़ी का, ए पिलर इसका इतना स्ट्रांग बनाया गया है। कई सारी वीडियोस आपने देखी होंगी और भी वीडियोस जिसमें एक्सीडेंट्स की वीडियोस आई गई हैं, उसमें बहुत कम ऐसा होता है कि जो ecosport चला रहा है उसका एक्सीडेंट हो गया और वो ज़्यादा चोट लग गई उसके, बच ही जाते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप उल्टे सीधे तरीके से चलाओ गाड़ी को और एक्सीडेंट वगैरह अपना खुद ही ऐसे काम करो कि एक्सीडेंट आपका हो जाए। सेफ्टी से चलानी चाहिए। तो इसमें देख पा रहे हो, एक तो ये ये चीज़ आ जाती है और एक ये ये ए पिलर ना इसका थोड़ा सा ऐसा बनाया गया है एक्स्ट्रा सपोर्ट देने के लिए, यहाँ पे भी इसमें सपोर्ट दिया गया है, उसकी वजह से थिक हो गया है। तो एक प्रॉब्लम भी है इससे, वो मैं आपको एक सेपरेट वीडियो में बताऊंगा क्या क्या प्रॉब्लम है। बाकी इससे प्रॉब्लम तो होती है ये है। और बाकी अगर हम बॉडी की बात करें तो आप नॉर्मल गाड़ी, जैसे मैं किसी ब्रांड का नाम नहीं लेना चाहता, आप ये ये जो शीट होती है ना, आप इसे ऐसे दबाएंगे ना तो अंदर दब जाएगी, इसमें क्या है उतना नहीं है। और अगर आप इसका ये ये खोलेंगे ना, इसकी जो ये है क्या कहते हैं बूट, ये खोल लिया हमने और इसको अगर हम बंद करेंगे ना तो इसमें इतना ज़्यादा वेट है ना इस इसमें क्या कहते हैं इसके दरवाजे में। वो बात तो है कि ये ये जो हमारी स्टपनी लगी हुई है इसकी वजह से वेट बढ़ रहा है, लेकिन इसमें इंडिविजुअल भी इतना वेट है कि अगर आप इसे लगाएंगे तो पूरी गाड़ी हिल जाती है। तो ये तो हो गई इसकी बाहर से build quality की बात। अब बाकी की बात करते हैं, इसमें क्या क्या फंक्शंस हैं जो सेफ्टी के लिए हैं, जो हमारी गाड़ी को रोड पे चलने में हेल्प करते हैं। तो safety features में अगर मैं गिनाने बैठूं आपको, ऐसे मुझे याद तो नहीं है, लाइन से 10-15 features मिलेंगे। तो स्टार्टिंग से शुरू करते हैं। सबसे पहले लेते हैं ABS, EBD और ESC। सबसे पहले इन तीनों चीज़ की बात करते हैं। तो ABS तो आपको पता होगा, ABS की फुल फॉर्म है एंटी लॉकिंग ब्रेकिंग सिस्टम। अब उसमें क्या है, आप जब कभी भी गाड़ी में अपने में सडन ब्रेक्स लगाते हैं तो गाड़ी एकदम से रुकती है, पहिए लॉक हो जाते हैं। जिनमें ABS नहीं आता वो क्या होता है, गाड़ी स्किड होती चली जाती है।
अब जिसमें ABS आता है वो ब्रेक्स को रोकता है लगातार लगने से, धीरे धीरे ब्रेक्स जो है थ्रस्ट में लगेंगे, अब लगे अब रुक गए, अब लगे अब रुक गए। तो उससे क्या होता है, जो पहिया हमारा लॉक हो जाता है, व्हील जो लॉक हो जाता है वो लॉक नहीं होता, लॉक होगा, रुकेगा, घूमेगा, फिर लॉक होगा, फिर घूमेगा। तो ये होता है ABS का सिस्टम। अब बात रही EBD की। अब EBD का क्या है कि इलेक्ट्रॉनिक ब्रेक फोर्स डिस्ट्रीब्यूशन। इसमें क्या है कि जो आपके चार टायर्स हैं उसमें अलग-अलग तरीके से अलग-अलग फोर्स के हिसाब से ब्रेक जो है अप्लाई होंगे। किस टायर पे कितना ब्रेक डालना है लोड के हिसाब से, हमारी गाड़ी में कितने बंदे बैठे हैं उस हिसाब से, किस टायर के पास कितना लोड आ रहा है तो उस पर कितना ब्रेक अप्लाई किया जाए जिससे कि चारों टायर्स के ब्रेक इक्वली लगें। तो ये तो हो गया EBD का सिस्टम। अब बात आती है ESC की, जिसकी फुल फॉर्म है इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल। अब उसमें क्या है, हम टर्न्स पे मतलब मुड़ रहे हैं हम कहीं पे, तो वहाँ पे हमने ब्रेक लगाए। अब उसमें क्या होता है, अगर हमारी गाड़ी में ESC नहीं है तो चारों ब्रेक बराबर लगेंगे, लेकिन अगर गाड़ी में ESC है तो जिस पहिए पे ज़्यादा ब्रेक लगाने चाहिए वो उसे EBD को बताएगा, ESC के उतने ब्रेक लगाओ तो EBD उतने ब्रेक लगाएगा उस पहिए पे। अब अगर हम लेफ्ट टर्न ले रहे हैं तो हमारी गाड़ी के लेफ्ट वाले पहियों पे ज़्यादा, ज़्यादा लोड आएगा, राइट वालों पे कम आएगा, क्योंकि गाड़ी अगर ऐसे मुड़ेगी तो लेफ्ट पहियों पे लोड आएगा। तो उस हिसाब से कित पहिए पे कितने ब्रेक लगाने हैं वो जो है ESC EBD को बताता है, EBD उस हिसाब से ब्रेक्स लगाता है। तो ये हो गया हमारा ABS, EBD और ESC। बाकी बात रही अब हमारी हिल स्टार्ट असिस्ट की, उसकी बात मैं आपको गाड़ी के अंदर चल के बताऊंगा। हाँ, तो गाड़ी के अंदर आ गया मैं। अब हिल स्टार्ट असिस्ट की बात कर लेते हैं। तो हिल स्टार्ट असिस्ट में क्या है कि हमारी गाड़ी जब एक इंक्लाइन पर रहती है, मतलब चढ़ाई पर रहती है, वो कुछ भी हो सकता है, फ्लाईओवर हो सकता है, या फिर पहाड़ पे हम चढ़ते हैं तो इस रोड जो है स्टीप्स होती हैं, और या फिर कोई भी होता है, हम अपने घर में गाड़ी खड़ी करते हैं तो उसके लिए भी हमारी रैंप जो होती है घर, घर की, वो ऐसे होती है, मतलब चढ़ाई होती है उस पर भी। तो ये इन सब जगह पर काम करता है। अभी काम क्या करता है कि हमारे जो हम कहीं भी पहाड़ पे जा रहे हैं या फिर हमने फ्लाईओवर पे जाम लग गया, ठीक है, हमने गाड़ी के लगा दिए ब्रेक्स। अब ब्रेक्स लगा दिए तो क्या होता है कि जो अच्छे ड्राइवर्स हैं, जिन पे एकदम परफेक्ट परफेक्शन है जिनका गाड़ी चलाने में, तो वो तो अप्लाई कर लेते हैं अपने हिसाब से क्लच, ब्रेक्स और एक्सेलरेटर। लेकिन कुछ कुछ लोग क्या करते हैं कि ब्रेक पे से पैर हटाने के बाद में उन्हें टाइम लगता है एक्सेलरेटर पे पैर लगाने में और क्लच पे पैर लगाने में, तो उस टाइम को ये ख़त्म कर देता है। ये क्या करता है, ब्रेक अगर हमारे लगे हुए हैं तो वो लगे रहेंगे तीन सेकंड तक, चाहे हम ब्रेक पे से पैर हटा लें। ब्रेक पे हमने पैर दबाया, ब्रेक पे से हमने पैर हटाया, तो पैर हटाने के तीन सेकंड तक ब्रेक ऑटोमेटिक लगे रहेंगे और जो है हिल स्टार्ट असिस्ट जो है अपना काम करेगा। तो जब तक हमारा पैर ब्रेक पे से हटके एक्सेलरेटर पर जाएगा तब तक हिल स्टार्ट असिस्ट हमारा एक्टिवेट रहेगा तीन सेकंड के लिए, हमारी गाड़ी पीछे जाने से रुकी रहेगी, जिससे कि पीछे कोई गाड़ी है तो उसमें ना ठुके या फिर गाड़ी जो है रोल बैक ना हो। तो ये हो, ये हो गया हमारा हिल स्टार्ट असिस्ट का। ये मैं अभी डेमोन्स्ट्रेट नहीं कर सकता आपको, बाकी डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए कुछ भी नहीं है। अगर आपके पास अपनी गाड़ी है तो किसी फ्लाईओवर पर जा रहे हैं, अगर आपकी गाड़ी में हिल स्टार्ट असिस्ट है।
तो उस वो ऑन ऑफ़ भी हो जाता है, ऑन रखिए उसे, फ्लाईओवर पे जाके ब्रेक लगाइए, ब्रेक पे से पैर हटा लीजिए। तो पैर हटाने के बाद भी तीन सेकंड बाद जो है गाड़ी रुकी रहेगी तीन सेकंड तक, तीन सेकंड के बाद में रोल बैक होनी स्टार्ट होगी। तो वो हो गया मतलब आपका हिल स्टार्ट असिस्ट एक्टिवेट हो गया। अब अगर गाड़ी हम चला रहे हैं स्पीड पे, हम सिक्सटी सेवेंटी की स्पीड पे चला रहे हैं तो कोई इतनी प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि सेफ़ है, सिक्सटी सेवेंटी चला रहे हैं। लेकिन जैसे ही आप एट्टी क्रॉस करते हैं आप गाड़ी को, तो गाड़ी के जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पे आपको एक लाइट भी जो है आपके शो होगी, येलो कलर की लाइट होती है, वो शो हो जाएगी। और एक जो है आवाज़ आने लगेगी आपको, बीप बीप टाइप की आवाज़ आने लगेगी, जो आपको 80 क्रॉस करते ही एक बार आपको बीप बजेगी, सिर्फ एक बार बजेगी वो 80 क्रॉस करते ही। जैसे आपकी गाड़ी 81 क्रॉस करेगी तो वो बीप बजेगी आपकी, स्पीड वार्निंग लाइट कहते हैं उसे। और अगर आपकी गाड़ी 120 क्रॉस करती है, 120 की स्पीड को क्रॉस करती है, तो वो जो है बार बार बजती रहेगी, एक एक दो दो सेकंड के गैप में जो उसकी बीप होगी बजती रहेगी। और जो जो साइन होता है, मतलब जो लाइट होती है, वो ब्लिंक करती रहेगी आपकी। तो ये तो हो गया हमें बताने के लिए। कभी कभी ऐसा होता है कि हमारी गाड़ी हमसे गलती से या फिर पता भी नहीं चलता गाड़ी की स्पीड बढ़ जाती है, तो वो एक वार्निंग लाइट होती है कि गाड़ी की आपकी स्पीड बढ़ चुकी है, आप उसे जो है मॉनिटर कर लीजिए। तो ये तो हो गया स्पीड वार्निंग लाइट का सिस्टम। अब गाड़ी हमारी रोड पर चलती है तो टायर्स हमारे मैटर करते हैं। टायर्स में क्या है कि टायर में हवा कम ज़्यादा वो भी बहुत ज़्यादा मैटर करती है। अगर हमारे टायर्स में हवा कम है तो भी हमारी राइड पे इफेक्ट आएगा, ज़्यादा है तो भी बस्ट होने का भी खतरा रहेगा और जो है ब्रेक्स भी ठीक से अप्लाई नहीं हो पाएंगे। अब हमारा जो ये क्या कहते हैं अपना इको स्पोर्ट का मॉडल है, मैं दिखाता हूँ आपको। एम I D में जाते हैं, हम एम I D में चलते हैं। तो अब खोल लेते हैं इसमें ड्राइवर असिस्टेंस। ड्राइवर असिस्टेंस में आप देख पा रहे हो, नहीं ड्राइवर असिस्टेंट नहीं है ये, इसमें हिल स्टार्ट असिस्ट है, वो तो मैं आपको बता चुका हूँ। और रियर पार्क पायलट भी मैं आपको बता दूंगा। ये है हमारा इंफॉर्मेशन में आप देख पा रहे हो टायर प्रेशर। तो इको स्पोर्ट के top model में जो कि एस मॉडल है, उसमें आपको टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम भी मिलता है। अब ये टायर के जो प्रेशर बता रहा है, आगे का जो लेफ्ट टायर है, फ्रंट लेफ्ट टायर, उसमें इतना प्रेशर है थर्टी फाइव पी एस I, और ये रियर लेफ्ट, ये रियर राइट और ये फ्रंट राइट वाले टायर में। तो हमें जो है अगर टायर की प्रेशर जो है एक लिमिट से कम होंगे या ज़्यादा होंगे तो हमें इसकी जो वार्निंग लाइट आ जाएगी, वो ये हमारा होम स्क्रीन पर शो होने लग जाएगा। इसकी जो स्क्रीन हमारी खुली हुई होगी उस पर वार्निंग आने लग जाएगी कि आपकी टायर प्रेशर जो है कम है, ज़्यादा है, जो भी है, वार्निंग देने लग जाएगा, मतलब आपको चेक कराने की ज़रूरत है। और एक लाइट भी आपकी जो है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में ब्लिंक होने लग जाएगी, जो कि एक बीप भी करेगी कि आपकी जो है टी पी एम एस आप चेक करिए आप जाके और अपने हवा टायर की चेक कराइए। ये भी एक सिक्योरिटी फीचर कह देंगे इसे, या फिर आप सेफ्टी फीचर कह सकते हैं गाड़ी का। तो ये भी एक फ़ीचर हो गया जो कि हेल्प करता है हमें गाड़ी में चलने के लिए या फिर जो भी है।
अब क्योंकि ये वाली वीडियो मेरे हिसाब से जो है थोड़ी लॉन्ग हो जाएगी बहुत सारी चीज़ बताने में, जैसे सीट बेल्ट है, seat belt pretensioner, seat belt load limiter और ऑटो इंजन ऑन ऑफ भी है इसमें, वो वो सिस्टम है। और बाकी और भी बहुत कई सारी चीज़ें हैं इसमें, वो सब चीज़ बताने में ना बहुत सारा टाइम लग जाएगा। तो इस वाली वीडियो में जो है थोड़ी कम चीज़ बताऊंगा, उसके लिए मैं सेकंड पार्ट बन-, बनाऊंगा वीडियो का, तो वो आप सेकंड पार्ट में देखना। बहुत सारी चीज़ें हैं, अभी कम से कम दस features ऐसे हैं इसमें जो मैं अभी आपको बता नहीं सकता, वीडियो बड़ी हो जाएगी तो अच्छा नहीं है, बोर हो जाते हैं। तो अभी बाकी एक, एक दो फीचर और बता देता हूँ। एक क्या है, मैंने आपको पहले भी वीडियोस में दिखाया था कि जो हमारा ड्राइवर साइड का डोर है, ये ड्राइवर साइड का हमारा डोर है, ये कंट्रोल्स है, मैंने ये नीचे डाउन कर दिया पूरा। अब मान लीजिए गलती से कभी-कभी क्या होता है कि हमने गाड़ी का जो है शीशा जो ऊपर भी कर दिया और गाड़ी से बाहर, हाथ भी बाहर रख लिया, या फिर किसी का हाथ जो है यहाँ पे रखा हुआ है या गर्दन वर्दन जो भी है, हमने ये शीशा जो है ऊपर कर दिया। तो एंटी पिंच क्या आपको सिक्योरिटी में हेल्प करेगा, ये सेफ्टी में, कि आपका जो इंजरी है वो होने से बच जाएगी आपकी, और ये अपने आप रोल बैक हो जाएगा और ये आधा बंद हो जाएगा और आधा खुला रह जाएगा। तो ये तो हो गया ड्राइवर साइड विंडो का। अब सेम केस हमारा इसके साथ है, वो मैंने आपको, अ, उसमें अपनी ये वाली सनरूफ वाली एक वीडियो बनाई है, उसमें भी दिखाया एंटी पिंच वाला सिस्टम, तो आप उस पर उसका लिंक मैं आपको इधर दे दूंगा, अ, कार्ड में, वो आप जाके देख लीजिए। उसमें भी एंटी पिंच सिस्टम है, सेम एग्जैक्टली जैसा ड्राइवर साइड विंडो में है उसमें भी एग्जैक्टली वही है। अगर आप विंडो बंद कर देते हैं, ये वाली गिलास बंद करते हैं और आपका कोई यहाँ पे कुछ हाथ है या कुछ भी है, तो ये रोल बैक हो जाएगी, बंद नहीं होगी। तो ये तो हो गया, ये तो हो गया हमारा एंटी पिंच वाला सिस्टम। अब बाकी जैसे इसमें आपको दिखाता हूँ मैं इसकी एम आई डी में ये features दिखाता हूँ मैं। जैसे आपको अगर मैं ड्राइवर असिस्टेंट की बात करूँ तो हिल स्टार्ट असिस्ट और रियर पार्क पायलट, तो ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। और व्हीकल सेटिंग्स में देखते हैं हम, इसमें क्या है, ये काइम्स, लाइटिंग, लॉक्स, मिरर्स और वाइपर्स, ये सब चीज़ मैं आपको, और ऑटो इंजन ऑफ सबसे ऊपर दिख रहे हैं, ये आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। और माइकी, माइकी के लिए तो स्पेशली नेक्स्ट वीडियो, एक वीडियो पूरी इस पर बनानी पड़ेगी माइकी के लिए, क्योंकि ये अपने आप में ये अलग से टॉपिक है, इसके लिए भी मैं एक वीडियो बनाऊंगा जल्दी, इस पर एक वीडियो लेकर आऊँगा। और भी एम आई डी में कई सारे features हैं जो मुझे याद नहीं है, लेकिन वो बहुत ज़रूरी हैं समझने के लिए। आप गाड़ी अपनी चला रहे हैं तो उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो अपडेट करूँगा तो मैं बता ही दूँगा। बाकी नेक्स्ट वीडियो तक के लिए आप जो है प्यार बांटिए सब में, लड़ाई वड़ाई मत करिए भैया, घर भर में अपनी मम्मी को खुश रखो, लड़ाई मत करो, ऊंची आवाज़ में मत बोलो अपने माता पिता से। और तब तक के लिए टाटा बाय बाय और पीस।